Hey all right and welcome to all in today's the Hindu newspaper discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और कंप्लीट Newspaper analysis करते हैं। हम सिर्फ उन्हीं पेज को डिस्कस करेंगे, उन्हीं न्यूज़ को डिस्कस करेंगे जो UPSC या दूसरे एग्जाम के prelims plus mains point of view के रिलेटेड हो। सिर्फ ऐसा नहीं है कि यार डेली के बेसिस पे एक अखबार पढ़ना है आपको तो अखबार नहीं पढ़ोगे आप, राइट। तो डेली के बेसिस पे हर एक पेज से पर्टिकुलर न्यूज़ हम डिस्कस करते हैं। हमारा पहला सेक्शन रहता है, एक आंसर राइटिंग भी की जाती है मंडे टू फ्राइडे। हमारा पहला सेक्शन रहता है पूरे Newspaper में जो भी ये ऐसी हाईलाइटेड न्यूज़ हैं उससे रिलेटेड जो भी हमने UPSC PRELIMS और MAINS के आज के नोट्स एक्सट्रैक्ट किए हैं, पहले हम वो सेक्शन कवर कर लेते हैं। नाउ आज का Newspaper में सबसे पहले हम आईएमडी का PRELIMS फैक्ट देखेंगे कि कौन सा साइक्लोन अगर कितनी तेजी से आता है तो उसे साइक्लोन कहेंगे, सुपर साइक्लोन कहेंगे, क्या कहेंगे। साइक्लोन जावाद, और ये किस देश ने दिया है ये नाम आप सबको पता है, कल भी हमने डिस्कस किया था, आज थोड़े अलग तरीके से भी हम डिस्कस करेंगे। नेशनल मिशन और कल्चरल मैपिंग सबसे बड़ी बात है ये। अभी सरकार ने कल्चरल मैपिंग के लिए 80 गांव चुने हैं, तो क्या ऐसा नेशनल मिशन कल्चरल मैपिंग के लिए देश में भी लागू है? यस है। वो कब इस्टेब्लिश हुआ था इसको डिटेल में जानेंगे। UPSC PRELIMS के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरी स्कीम भी जैसे कला संस्कृति विकास योजना, एक भारत श्रेष्ठ भारत, ऐसी स्कीम आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो आज के नोट्स हम डिस्कस करेंगे। नाउ उसके बाद है फॉर MAINS। MAINS के लिए हमने क्या निकाला है, एनालिटिकल थिंकिंग और इंटरव्यू। तमिल जो श्रीलंका के तमिलियंस हैं ना, उनका इश्यू क्या चल रहा अभी, मैंने हर चीज़ यहाँ पर MAINS के बेसिस पे एक नोट्स के फॉर्म में यहाँ पर लिख दी है, ताकि अब जब भी इंडिया और श्रीलंका के बारे में बात आए, आएगी तो आएगी, सिंपल सी बात है, नेबरिंग कंट्री है तो इंटरनेशनल रिलेशन में तो हमसे ये पूछा ही जाएगा। तो इंडिया और श्रीलंका का अभी तो हमारा मछुआरों का भी इशू चल रहा है यार, तमिलियंस का इशू चल रहा है, बहुत सारे इशू, तो इन सभी इशू में हमने चीज़ें डाल दी हैं, क्योंकि यार इंडियन तमिल्स हैं, शायद उनके सेंटिमेंट बहुत ज़्यादा हर्ट होते हैं। इंडियन तमिल्स खुद कहते हैं कि भारत सरकार से आप श्रीलंका में जो हो रहे हैं तमिलियंस के अगेंस्ट इतने इनह्यूमन कंडीशन में उनसे चाय के पौधे तुड़वा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वो चीज़ें सही कीजिए। तो ये हम डिस्कस कर लेंगे आज MAINS के बेसिस पर भी, इससे आपकी एनालिटिकल थिंकिंग बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगी। बट आज लास्ट डेट है हमारे DISCOUNT की, 5 December की। गारंटेड 60 बैच में अगर complete video plus video plus notes की पीडीएफ चाहिए तो वो 2099 रुपीज़ की होगी, 30% DISCOUNT है। सिर्फ आपको गारंटेड 60 बैच के नोट्स चाहिए तो ट्रिपल नाइन में आप अवेल कर सकते हैं। अगर ईयरली प्लान ज्वाइन करना चाहते हैं, जहां पर डेली अभी मैंने जो करंट नोट्स दिखाए, डेली आंसर राइटिंग, ये आपको सिर्फ 399 रुपीज़ में आज रात 12 बजे तक आप अवेल कर सकते हैं। और एक और चीज़, तीनों ही प्लान अगर एक साथ लेना चाहते हैं, जो ईयरली प्लान है, टेस्ट सीरीज है और UPSC CSAT का वीडियो कोर्स है, वो भी आपको ट्रिपल नाइन में इंक्लूड मिल जाएगा। लेना बहुत सिंपल है, इसी नंबर पर Google pay, phone पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। नाउ सबसे पहली news, fresh cases in Maharashtra and Gujarat take Omicron tally to 4। अभी तक 2 पेशेंट हमारे थे, बट नए 2 पेशेंट ऐड हुए हैं जिन्होंने माना गया है कि ये विजिट किया था Africa. Government ask 5 state Jammu and Kashmir to boost surveillance, आप बढ़ा दो, मॉनिटर करने के लिए लगा दो लोगों को। A 72 year old in Gujarat and 33 year old in Maharashtra, both man were confirmed by the health authorities as affected by the variant. कहाँ कहाँ कितने हैं? साउथ अफ्रीका में 227 हैं, यूके में 40, घाना में 33, बोट्सवाना 21, यूएस में 21। राइट, ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है डब्ल्यू एच ओ ने, मैं डेली के बेसिस पे बता रहा हूँ, वेरिएंट ऑफ कंसर्न कैटेगराइज कर दिया है। वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट और वेरिएंट ऑफ कंसर्न क्या डिफरेंस होता है? वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट में आ, स्टार्टिंग में जो साइंटिस्ट होते हैं वो सिर्फ ये जानना चाहते हैं, उसकी स्टडी करना, तो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट। बट वही जब वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट इतनी तेजी से फैलता है सभी देशों में, तो उसे वेरिएंट ऑफ कंसर्न की तरह कैटेगराइज कर लिया जाता है। नेक्स्ट है Jawad. Jawad drenches coastal Odisha, the weakening of cyclonic storm. अब देखो यहां पर क्या लिखा है वो मैटर करता है भाई साहब। ये देखो, ये वीकनिंग ऑफ साइक्लोनिक स्टॉर्म, यहां पर सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म भी लिख सकते थे, कुछ भी लिख सकते थे, but the weakening of cyclonic storm Jawad into a deep depression brought little cheer to farmers. धीरे धीरे कमजोर हो रहा है as vast stretches of coastal farmland were flooded following incessant rain on Saturday while the coastal district of West Bengal braced for heavy rain. कहने का मतलब यहां पर पूरा है कि जो जावद सिर्फ साइक्लोनिक स्टॉर्म है वो धीरे धीरे वीक हो रहा है और किसानों के लिए ये एक अच्छी बात है, राइट, नहीं तो उनकी फसल खराब हो जाती है। अब बात यह आती है कि जावद के बारे में हम यहां से क्या जान सकते हैं एक्स्ट्रा। तो सबसे पहले तो मैं UPSC PRELIMS फैक्ट में आईएमडी की एक चीज बता देता हूं। अगर हमारी किसी भी साइक्लोन अगर आ रहा है, उसकी विंड स्पीड देखो, अभी हमने साइक्लोनिक स्टॉर्म देखा था ना, ये देखो, अगर उसकी विंड स्पीड 62 से 87 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आ रहा है तो उसको साइक्लोनिक स्टॉर्म बोला है। अगर वही स्पीड अभी चल रही होती 118 से 221 किलोमीटर पर आवर, तो न्यूज़पेपर में साइक्लोनिक स्टॉर्म नहीं लिखा रहता, न्यूज़पेपर में लिखा रहता वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म। तो एक मार्क्स के क्वेश्चन में ये दे सकते हैं, एक स्टेटमेंट में दे सकते हैं कि as per cyclone intensity, cyclone को क्लासीफाई किया गया है जितनी तेजी से वो मूव कर रहे हैं, साइक्लोनिक स्टॉर्म साठ से अस्सी, सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म अस्सी से एक सौ सत्रह, दो सौ चले गई तो very severe cyclonic storm. But साथ साथ में cyclone Jawad, general studies paper one topic रहेगा important geographical phenomena and such as earthquake, tsunami, volcanic activity और साइक्लोन। ये वाला टॉपिक आपको जहां पर भी दिखेगा वहां पर आप साइक्लोन जावद इंक्लूड कर देंगे। हुआ क्या, कॉन्टेक्स्ट क्या है, एक deep depression in the Bay of Bengal intensify हुआ था इनटू साइक्लोनिक स्टॉर्म, जहां पर यानी कि साइक्लोनिक स्टॉर्म बोला जा रहा है तो यानी कि साठ से अस्सी किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड है। फिर वो likely to make landfall near Odisha and Andhra Pradesh और वहां पर जाके वीक हो गया। नेम किसने दिया है? Saudi Arabia has given to cyclonic its name Jawad. तो कौन से देश ने दिया है? सऊदी अरेबिया। तो आपको ऑप्शन बताना है, क्वेश्चन बताना है, जो तितली है वो नाम किसने दिया था, ठीक है। The meaning Jawad is liberal and और मर्सीफुल, ठीक है, इसका मतलब ये है। How are cyclone formed, ये क्या होते हैं? बहुत सिंपल है यार। आ, जब ट्रॉपिकल रीजन में ओशनिक वाटर बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, in this region the sunlight is highest which result in warming of land. जमीन तो गर्म होती है, वाटर सरफेस भी गर्म हो जाता है। वाटर सरफेस गर्म होगा तो moist air over the ocean rises upward, ऊपर जाएगी, बारिश भी करेगी और बहुत तेजी से साइक्लोन भी लाएगी, ठीक है। यही है सी सरफेस टेम्परेचर इनमें ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। नाउ सबसे बड़ी news, cultural mapping of 80 villages kicks off. यहां पर हुआ क्या, बहुत सिंपल सी बात है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने बोला कि हम 80 गांव के लोग जो भी हैं, जो फेमस पर्सनालिटीज होंगी, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में, मैं अपने उत्तराखंड के बारे में बात बताता हूं, हमारे उत्तराखंड में जहां पर मैं रहता हूं यानी कि चंपावत डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, उत्तराखंड का चंपावत डिस्ट्रिक्ट आप सर्च करना, कभी भी आ सकते हैं उत्तराखंड, जो भी हमारे पेड यूजर हैं, बहुत सारे पेड यूजर कहते हैं हम सर उत्तराखंड आना ये, ठीक है, हम कहते हैं आओ बिल्कुल। तो चंपावत के कुछ 20 किलोमीटर दूर, सिर्फ 20 किलोमीटर एक एरिया आता है बिसंग, वहां का है मिस्टर कालू मेहरा, ठीक है, उनका नाम ही कालू मेहरा है, सोचो। तो उत्तराखंड की तरफ से, ठीक है, हमारे स्टेट से सबसे पहले फ्रीडम फाइटर रहे 1857 की जो रिवॉल्ट हुई थी, सोचो। तो ऐसे ही ये तो हमारा उत्तराखंड है और मेरे बगल 20 किलोमीटर दूर है ये, ठीक है। 1857 की जो रिवॉल्ट हुआ था उसमें अगेंस्ट ब्रिटिश के अगेंस्ट खड़े उठे थे, तो बिसंग के कालू मेहरा, आप कालू मेहरा सर्च करना, आपको उत्तराखंड का नाम आ जाएगा। तो वैसे ही, वैसे ही सोचो अलग-अलग राज्यों में कितने फ्रीडम फाइटर होंगे यार। तो कल्चरल मैपिंग, अब इससे क्या होता है, हमें अपने इतिहास के history जो हम चेरिश करें, हमारे जो फ्रीडम फाइटर हैं उनको चेरिश करें। इवन हमारी फंडामेंटल ड्यूटी भी तो यही है, जो हमारे फ्रीडम फाइटर हैं उनको चेरिश करें, इनकरेज करें, उनके बारे में सबको बताएं, राइट।
तो उसी के चलते हुए मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, तो ये हमारा फंडामेंटल ड्यूटी तो है ही कि अपने जो फ्रीडम फाइटर है उनके बारे में बताना। तो अभी कल्चरल मिनिस्ट्री ने कहा है कि हम 80 विलेजेस को एसोसिएट करेंगे with noted personality in history. इतिहास में कोई बहुत बड़ा नाम होना चाहिए, फ्रीडम मूवमेंट में उनका आ, काम होना चाहिए, कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, यूनिक क्राफ्ट हो या कोई फेस्टिवल हो, इवन फेस्टिवल को भी हम इस पायलट प्रोजेक्ट के दौरान ऐड करेंगे। ये चलाया गया, कंडक्ट किया जा रहा है Indira Gandhi National Centre for Arts I G N C A द्वारा और अलग-अलग जगह। इवन यहाँ पर डेटा जो कलेक्ट किया जाएगा ना वो कोऑर्डिनेट करेंगे, बहुत सारे सर्वे होंगे, mobile application, interactive web portal launch करेंगे, ओटीटी प्लेटफॉर्म अमेजॉन, नेटफ्लिक्स में इनकी डॉक्यूमेंट्री भी लाएंगे अगर बहुत ज़्यादा यूनिक रहा तो। ठीक है, तो कहने का मतलब ये समझ में आ गया ये क्यों कर रहे हैं, ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी भी है। अब, अब मैं बताता हूँ इससे रिलेटेड क्या कोई नेशनल मिशन चल रहा है क्या, ये भी तो पूछा जा सकता है ना, कल्चर में कोई नेशनल मिशन चल रहा है, न्यूज़पेपर में तो यही आएगा, तो इसके नोट्स हम डिस्कस करते हैं। Now national mission on cultural mapping news में क्यों आ रहा? Recently national mission on cultural mapping had been handed over to Indira Gandhi National Centre for Arts. ये देखो अभी हमने देखा, और ये आपको पता भी होना चाहिए। रिसेंटली क्या हुआ, national mission on cultural mapping किसके अंडर आ गया, जो अभी हम न्यूज़पेपर में बात कर रहे थे, आई जी एन सी ए के अंदर, which will start a trial run in 75 villages in October 2021, but अब 80 विलेजेस आ चुके हैं। आई जी एन सी ए के बारे में हम जान लेते हैं। Indira Gandhi National Centre for Art ये बना था कुछ 1987 में। ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर, जो करता है research, academic pursuit, dissemination in the field of arts, मतलब इंफॉर्मेशन फैलाता है। इसका मेन एम है कि 5000 विलेजेस को हम इस फाइनेंशियल ईयर एंड तक कल्चरल मैपिंग में इंक्लूड कर देंगे। About ministry of culture had approved the national mission cultural mapping 2017 में इन्होंने अप्रूव दी थी to build a comprehensive database of artist, जो अभी मैं बात कर रहा हूँ वही चीज़। It is aimed at addressing the necessity of preserving the threats of rich Indian arts and culture heritage. Simple सी बात है यार, प्रिजर्व करने के लिए इसको बनाया जा रहा है। कल्चरल वाइब्रेंसी बनाएगी throughout the nation. The work on creating database for folk arts, mapping of heritage villages, freedom fighter arts, unique craft, सब चीज़ इसमें इंक्लूड कर देंगे। कुछ स्कीम दूसरी भी हैं जो कल्चरल मैपिंग की तरह ही काम करती हैं, जैसे कला संस्कृति विकास योजना, scheme of financial assistance for promotion of art and culture, cultural infrastructure, safeguarding the intangible cultural heritage, जैसे कोई डांस को वो करो, मन्नाड़, मन्नाड़ एक 2009 उत्तराखंड का वो है इंटेंजिबल। एक भारत श्रेष्ठ भारत। यहाँ पर एक न्यूज़ है, researcher documentary 43,118 butterfly in Dakshina Kannada, आपके काम का नहीं है, बस रैंडम सा ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है। इतनी स्पीसीज हैं, इतनी स्पीसीज हैं, ऐसा ही आया हुआ है।
अभी हम रशिया से खरीद रहे हैं A K two zero three. India and Russia set to ink A K two zero three rifle deal with worth पाँच हज़ार करोड़ रुपए। Pact for manufacturing six lakh guns to signed guns to signed during the Putin visit on December six, right. तो इससे ज़्यादा उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, but A K two zero three जैसे A K forty six, A K forty seven होती है ना, वैसे ए के टू ज़ीरो थ्री है ये। ये हम कहाँ से ले रहे हैं? रशिया से ले रहे हैं। नॉर्मल स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन आ सकता है, UPSC में तो बहुत मुश्किल रहेगा ये पूछना। नाउ हाल ही में एक डिसीजन आता है सुप्रीम कोर्ट का, वही जजमेंट आप अपने UPSC के स्टेटमेंट में डाल सकते हैं। Sexual harassment at work place, right. तो right against sexual harassment at work place is a part of fundamental right, ठीक है, वो हमारा किसका पार्ट है? फंडामेंटल राइट का पार्ट है। नाउ तो पर्टिकुलर ये जजमेंट हम किस में इंक्लूड करेंगे? Fundamental right to a dignified life, यानी कि इसको करेंगे आर्टिकल 21 के अंदर, ठीक है, आर्टिकल 21 के अंदर right to life with dignity, right. तो अगर कभी भी पूछा जाए the right against sexual harassment at work place is a part of fundamental right to a dignified life and it takes a lot of courage for subordinate to overcome fear to speak up against a superior official, right. तो ये क्या है, एक हमारा फंडामेंटल राइट है to a dignified life, right. तो ऐसे एग्जाम्पल, ऐसे ही जजमेंट आप UPSC PRELIMS के एक स्टेटमेंट में आ सकते हैं, तो डायरेक्टली ये आंसर आपको करना है। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है कंपनसेशन एल्यूड्स उरी सर्वाइवर्स। अभी हुआ क्या था, देखिए श्रीनगर की अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा वहाँ पर जो ऐसे, ठीक है, ये लगे रहते हैं, बॉम्ब रहते हैं। Over 70 victims of cross border shelling and land mines यहाँ पर लगी रहती हैं फ्रॉम कश्मीर उरी तहसील में। अब जो लोग भी मारे गए हैं ये लोग क्या करते हैं, टेररिस्ट हैं, ये चीज़ लगा देते हैं, सिंपल सी बात है कश्मीर में। तो बात यहाँ पर जम्मू कश्मीर की हाईकोर्ट अभी सरकार से ये बात करती है कि एक्सग्रेशिया आप कितना दे रहे हो। तो कभी भी आप ऐसा रहे कि जहाँ पर पर्टिकुलर किसी भी टेररिस्ट ग्रुप की वजह से या कोई भी नक्सल ग्रुप की वजह से या लॉकडाउन चल रहा है या किसी भी बेसिस पर अगर इंडियन सिटीजन को कोई भी लॉस होता है, सफ़र करना पड़ता है, जान चली जाती है, तो उसमें सरकार का आ, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि वो एक्सग्रेशिया दे। हालाँकि एक्सग्रेशिया एक बाउंडेशन नहीं है सरकार पर कि सरकार को देना ही चाहिए, बट जब भी किसी की डेथ होती है एक्सीडेंट में तो सरकार उनको 2 लाख रुपए, 3 लाख रुपए देती है एज ए एक्सग्रेशिया गिफ्ट के तौर पर, ठीक है। तो उसे सरकार बाउंडेशन नहीं है, सरकार ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती सरकार को देना ही पड़ेगा, ऐसा कानून में नहीं लिखा गया है, ठीक है। बट सरकार वैसे देती है अपने सिटीजन को, क्योंकि यार सिंपल सी बात, हम टैक्स देते हैं तो सरकार को भी हमारी सोशल सिक्योरिटी मेंटेन करने के लिए ये देना पड़ता है। तो ये क्या है, एक्सग्रेशिया, ठीक है। तो जो लैंड माइंस के अंदर जिसका पाँव फटा होगा, जिसकी लाइफ गई होगी वहाँ कश्मीर में, तो अभी जम्मू कश्मीर की हाई कोर्ट कहती है सरकार से कि आप उनको कुछ कंपनसेशन तो दो, उसी को कहते हैं ex gratia. Now world level की न्यूज़ डिस्कस करते हैं। Sri Lanka condemns lynching in Pakistan. The act of barbarism is great shock to Sri Lankans as well as those who value humanity. अभी यहाँ पर हुआ क्या, बहुत सिंपल सी बात है। अ, यहाँ पर क्या हुआ, धर्म के चक्कर में बहुत सारे स्टेटमेंट दिए जाते हैं और उसके बेसिस पर लिंचिंग की जाती है। लिंचिंग का मतलब होता है धर्म के बेसिस पर। जैसे सपोज मान के चलो कोई भी एक धर्म है, एक एक्स रिलीजन है, ठीक है, और वाई रिलीजन के लोग बहुत ज़्यादा हैं वो जगह पर, ठीक है, एक हिंदू और मुस्लिम समझ लो, और किसी ने एक स्टेटमेंट दिया तो कुछ ग्रुप के लोग उस पर्टिकुलर बंदे को मार देते हैं सिर्फ धर्म के बेसिस पर स्टेटमेंट दिया। तो ऐसा ही हुआ कुछ पाकिस्तान में, तो श्रीलंका ने कंडेम किया। दूसरा जो न्यूज़ सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है, अभी श्रीलंका में जो तमिल्स हैं ना, तमिल्स श्रीलंका के उत्तर में रहते हैं, और ये तमिल्स आए कहाँ हैं श्रीलंका में, ये आए भारत के तमिलनाडु से। जब हमारे देश पर अंग्रेज़ों का कंट्रोल था तो तमिलनाडु के कुछ लोग थे तमिलियंस, उनको काम कराने ले गए ईस्ट इंडिया कंपनी कहाँ, श्रीलंका के, ये नॉर्थ में बस गए। अब हुआ क्या, वहाँ के सिंपल सी बात है, वहाँ के जो तमिलियंस हैं उनको पढ़ाया अपने काम के लिए, ठीक है, ब्रिटिशर्स ने अपने काम के लिए पढ़ाया। अभी डीएम एसडीएम के पोस्ट में वही थे, ठीक है, बड़े बड़े पोस्ट में वही होंगे, सोचो। अब क्या हुआ, जब श्रीलंका आज़ाद हुआ 1948 में, हमारे एक साल के बाद, अब क्या हुआ कि श्रीलंका में बुद्धिस्ट कम्युनिटी है। अब सिंपल सी बात है, जो मेजर कम्युनिटी है वो तो चिढ़ेगी कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी वाले हैं वो अलग-अलग हायर पोस्ट में उनका काम नहीं करेंगे, तो इन्होंने इस, इनको मारना शुरू किया, बहुत ज़्यादा एट्रोसिटीज़ करना यहाँ पर, अ, जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी ने है वो शुरू कर दी, ठीक है। तो अभी भी वैसा ही बहुत सारा इनह्यूमन प्रैक्टिसेस कराई जा रही है कहाँ, श्रीलंका में। तो श्रीलंका में है मलहैया तमिल्स, ठीक है, मलहैया तमिल्स। अब ये क्या है, ये तमिल्स कौन है, ये किस पे काम करती हैं, जनरली महिलाएँ होती हैं इसमें, जो चाय के बगान होती हैं, चाय के टुकड़ों को तोड़ती हैं ये। तो श्रीलंका में क्या हो रहा है, मलहैया तमिल बोलते हैं इसको, ठीक है, डायरेक्ट पूछा जा सकता है मलहैया जो तमिल हैं वो कहाँ के हैं, श्रीलंका के हैं। तो ये लोग काम करते हैं whose labour in tea plantation fetches precious foreign exchange to the country. Simple सी बात है, ये क्या तोड़ते हैं, चाय की पत्तियाँ तोड़ते हैं। Living in inhumane and degrading condition, ऐसा यूनाइटेड नेशन के एक्सपर्ट कहते हैं। यानी कि इनको बार-बार घंटे काम कराया जाता है, चौथ-चौथ घंटे काम कराया जाता है, फिर भी पैसा बहुत कम दिया जा रहा है। रफली 1.5 lakh people from the community within a population over 10 lakh are engage in direct labour in the state and most of them are womens. ज़्यादा यहाँ पर महिलाएं हैं और उनसे काम बहुत ज़्यादा कराया जाता है, राइट।
यूएन बॉडीज़ तो डायरेक्टली ही बहुत बार पहले से ही नेगलेक्ट किया जा रहा है श्रीलंका की सरकार के द्वारा। और ज़्यादातर है यार भारत में भी तमिल्स हैं तो उनके सेंटिमेंट हर्ट होते हैं। कभी होता है ना कि जैसे सिटीजनशिप एक्ट आया था 2019 में, अब वहाँ पर क्या हुआ था, सिटीजनशिप एक्ट में मुस्लिम को अलाउड नहीं था, तो यह भारत के मुस्लिमों ने शाहीन बाग में प्रोटेस्ट किया ना, वैसे ही है जो इंडिया के तमिल्स हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि यार जो हमारे तमिल भाई लोग श्रीलंका में रह रहे हैं उनके लिए एक आप अच्छा करो, सरकार क्या करेगी। तो उसके चलते हुए हम पूरे इशू को डिस्कस कर लेते हैं यहाँ से। Now for mains analytical thinking and interview issue of Tamilians in Sri Lanka, सबसे पहले है denial of citizenship. The problem of Sri Lankan Tamils began earlier than 1950s. After independence in 1948, the Sri Lankan government felt that Tamils were not Sri Lankan because they had Indian ancestry. देखो जो मैं अभी बात कर रहा था कि जो श्रीलंका के लोग हैं, श्रीलंका की सरकार है वो बोलती है कि ये लोग तो भारत से लाए गए हैं, इनको हम नागरिकता नहीं देंगे। मैंने बोला ना वही चीज़, 1948 में श्रीलंका आज़ाद हुई और उन्होंने बोला ये तमिल्स जो हैं वो इंडियन एंसेस्ट्री के हैं, मतलब ये आए ही भारत से आए हैं, तो इनको हम अपनी नागरिकता नहीं देंगे। तो बहुत सारे लोग, अब यार जो लोग वहीं बस गए वो दोबारा भारत में नहीं आएंगे, सिंपल सी बात है, वहीं उनकी कम्युनिटी है, वहीं environment बन चुका है, वहीं के लोगों से वो जुड़े हैं, ठीक है। तो सिटीजनशिप नहीं दे रहे हैं, पहला तो यही इशू है। दूसरा क्या है, the majority of Tamils were denied Sri Lankan citizenship due to which most of Tamils continue to live in poverty in the tea estates of Sri Lanka. अब बहुत सारे लोगों को जब नागरिकता नहीं दी जाती है, देखो एक नागरिक होने की वजह से आपको क्या फ़ायदे होंगे, जैसे अगर आप, सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था ना, मैं बात क्या कर रहा था, मैं कह रहा था जैसे आप भारतीय नागरिक हैं तो आपको क्या-क्या सहूलियत मिलती है, सस्ते गल्ले का, उसमें आपको कम दामों पर गेहूं मिल जाते हैं, चावल मिल जाते हैं, राइट, आ, सिलेंडर मिल जा रहा है, स्वच्छता के लिए अब पीएम किसान निधि स्कीम में छः हज़ार रुपये मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं आपको पॉवर्टी लेवल से बढ़ाती हैं, ठीक है, पॉवर्टी लेवल से आपको उठाती हैं। बट तमिल्स में अगर उनको नागरिकता नहीं दी जा रही है तो फिर वो सिंपल सी बात है वही करेंगे, जो चाय के बगान हैं वो तोड़ेंगे, ये सब चीज़ें, तो वो बिलो पॉवर्टी लाइन ही रहेंगे हमेशा, ठीक है। अब सेकंड क्या है, लिंग्विस्टिक डिस्क्रिमिनेशन भी किया जाता है। The conflict between Sinhalese and Tamils in Sri Lanka started in 1956 when Sinhala was made the official language by the country president and large scale discrimination began against the Tamils. जब सिन्हला जो कम्युनिटी है, बुद्धिस्ट कम्युनिटी, अब इसको ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया वहाँ के राष्ट्रपति ने, तो सिंपल सी बात है उनके साथ भी डिस्क्रिमिनेशन होगा अगेंस्ट द तमिल्स। उसके बाद है रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन, वही है, ये तमिल पॉपुलेशन 1960 से आई है। As Buddhism was given the primary place in the state and number of Tamil employed by the state admitted into institution of higher learning was greatly restricted. समझ में आया? तमिल वहाँ के श्रीलंका में तमिल लोगों को बड़े स्कूल में एक किसी भी बच्चे को पढ़ाया नहीं जाएगा, राइट।
नेक्स्ट है intensified movement during this period the Tamils responded to their oppression largely through the political and non violent protest. 1970 में एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन उठ के आई, लिट्टे ग्रुप जिसे बोला गया, liberation tiger of Tamil Eelam. अभी एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन इसलिए बोला जाता है क्योंकि इन्होंने हथियार उठा लिया, हालाँकि इन्होंने तमिल्स के लिए ही आवाज़ उठाई थी। और इसी लिट्टे ग्रुप में राजीव गांधी का जो असैसिनेशन हुआ था, बॉम्ब फूटा था, वो लिट्टे ग्रुप की ही एक छोटी सी लड़की थी, राइट। जनरली क्या बोला था राजीव गांधी ने कि हमारी सरकार आ जाती है तो हम इन लिट्टे ग्रुप वालों को हटा देंगे, जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अलग से चल रही है, हम पीस प्रोसेस से करेंगे, इस वजह से, ठीक है। तो आई थिंक इंडिया और श्रीलंका के बेसिस पर हम पूरा डिटेल में जान चुके हैं। कभी भी इंडिया और श्रीलंका के बारे में बात आई तो ये आप इशू उठा सकते हैं, मेजोरिटी ऑफ चीज़ें आपकी क्लियर हो चुकी होंगी। Next news in democracy, birth place, pope warns of threat, कुछ नहीं है। science एंड टेक्नोलॉजी, आज है संडे तो आज आता है science एंड टेक्नोलॉजी के आर्टिकल, बट हमारे कोई भी काम के ये आर्टिकल नहीं है, ठीक है। An innovation that can be better protect power grids, सभी आप देखोगे जो रैंडम से रिसर्च की जाती हैं उसके रिसर्च पेपर यहाँ पर डाल दिए जाते हैं, और वैक्सीन से रिलेटेड हैं तो वो तो बिल्कुल भी आपको पढ़ने नहीं हैं। बट फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में जो सात एक हफ्ते में हम पूरा करते हैं वही चीज़ आपका रिपीटेड देखने को मिलता है। बट यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा किसके बारे में, सुधा भारद्वाज जी के बारे में, स्टैच्यूटरी बेल के बारे में बात करती हैं। हालांकि ऐसे बहुत सारे केसेस अभी चल रहे हैं जिसके बेसिस भीमा कोरेगांव या दूसरे केसेस में जिनको अरेस्ट किया गया है। बट क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है, व्हाट इज डिफॉल्ट बेल। एक डिफॉल्ट बेल क्या होता है? देखो डिफॉल्ट बेल को हम स्टैच्यूटरी बेल कहते हैं, ठीक है। अगर डायरेक्टली पूछा कि एक स्टैच्यूटरी बेल क्या होती है या डिफॉल्ट बेल या डिफॉल्ट बेल क्या होती है, बहुत सिंपल है। देखो यही हमें जनरल स्टडीज पेपर टू के बेसिस पर पढ़ना है, व्हाट इज डिफॉल्ट बेल। देखो कभी कभी क्या होता है, this is a right to bail that occurs when the police fail to complete investigation within specified period in respect of a person in judicial custody. अब क्या हुआ, किसी एक पर्सन को जुडिशियल कस्टडी में लिया है और पुलिस ने टाइम मांगा सपोज तीस दिन का कि मैं तीस दिन के अंदर इस पर्टिकुलर इसके अगेंस्ट एविडेंस लाऊंगा, बट अगर वो एविडेंस नहीं ला पाते हैं, पुलिस फेल हो जाती है, तो उस कंडीशन में उस पर्टिकुलर पर्सन को स्टैच्यूटरी बेल मिलेगी या डिफ़ॉल्ट बेल मिलेगी। ये कहाँ पर लिखा है, सीआरपीसी में है। Where it is not possible for the police to complete an investigation in 24 hour, the police produce the suspect in court and seek order for either police और जुडिशियल कस्टडी। जब वो 24 घंटे के अंदर एविडेंस नहीं ला पाता तो वो कहता है कि हमें इसकी और कस्टडी चाहिए। This section concern the total period up to which a person may be remanded in custody prior to filing of charge sheet. ठीक है, तो ये डिफॉल्ट बेल है। और ज़्यादा कुछ जानना है आज के न्यूज़पेपर में बिल्कुल भी नहीं। बिजनेस पेज में IMF may cut growth view on Omicron, taxes instrument raising cheap output to supply gap, और कुछ हमारे काम का नहीं है। आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। और लास्ट डेट है आज, लास्ट डेट है गारंटेड 60 बैच की।
कुछ चार या पाँच सीटें बची हैं, आप उसको अवेल कर सकते हैं। 2099 प्राइस में सिर्फ नोट्स लेना चाहते हैं तो 999 प्राइस होगा। ईयरली प्लान 399। आज रात बारह बजे तक आप इसको अवेल कर सकते हैं। जिस बच्चे को पर्टिकुलर एक स्टेबल नोट्स नहीं मिल पा रहे और एनसीईआरटी पढ़ने में दिक्कत हो रही है तो आप इसी नंबर पे 7505134891 इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.